वाहिगुर्ची का खालसा वाहिगुर्ची की फते एक भारतिय मूल के अमेरिकी सिख व्यक्ति को एरप्लेन से उतर कर जहाँ छोड़ कर जाने के लिए बोल दिया गया इसके बाद उस सिख व्यक्ति ने कहा कि जब तक यह एरपोर्ट अथार्टी और उनकी सुरक्षा टीम उनसे मा भी नहीं मांगती तब तक वह किसी भी तरफ ट्रेवल नहीं करेंगे और ना ही कहीं पर जाएंगे आएए इस सिख की कहानी के बारे में आपको पूरी जानकारी देते हैं दोस्तो इस वीडियो को पूरा देखकर आगे शेयर जुरू करना वारिस आलुवालिया जो की अमेरिका के रहने वाले हैं एक बार साल 2016 में जब वह मेक्सिको से निव यॉर्क के लिए हवाई यत्रा करने पहुंचे तब उन्हें एरपोर्ट के उबर रोक कर दस्तार उतारने के लिए और अपनी पगड़ी उतार कर कलाशी करवाने के लिए कहा गया था दोस्तो असल में 9-11 हमले के बाद बहुत सारे सिखों को बहुत सारे अमेरिकन लोगों ने परिशान किया था क्योंकि वह सिखों की पगड़ी को देखकर यह अंदाजा लगाते थे कि यह भी एक अफगानिस्तानी है यह भी एक अर्भी व्यक्ति है इसलिए इंटरनेशनल एरपोर्ट के उपर सिखों की पगड़ी की चेकिंग के लिए आज कल काफी अच्छे नियम बन चुके हैं आज के समय में हर सिखों की पगड़ी की स्क्रीनिंग करके जाज की जाती है लेकिन उस समय मेक्सिको एरपोर्ट के उपर उनकी पगड़ी की स्क्रीन कि यह एक अफगानी व्यक्ति है अफगानियों जैसी इसने पकड़ी बांदी हुई है लेकिन इस बार वारिस आलू वालिया ने मना कर दिया और उन्होंने कहा कि वह यहां से आगे नहीं जाएंगे उन्होंने सारी संभावनाय लगाई और उसके बाद उन्होंने हायर अथौ को वहां पर शिकायत की और यह भी कह दिया कि यदि मैं यहां से आगे चले जाता हूँ तो आने वाले समय में यह लोग हमारे सिख भाईयों को फिर से परिशान करने लग जाएंगे उनकी पगड़ी उतारने के लिए कहने लग जाएंगे इसलिए उन्होंने वहीं पर रुक पर दो दिन रूख कर अपनी इस पगड़ी का सम्मान बढ़ाया और पगड़ी और उसकी सेप्टी के बारे में उसकी एहमियत के बारे में समझाया और आने वाले समय में अपने सिख कौम के भाईयों के लिए भी मिसाल बने वारिस आलू वालिया जी एक अच्छे एक्टर और डिजाइनर है हम उनके इस अच्छे नेक काम की सराना करते हैं दोस्तों आप वीडियो के बारे में अपनी राय और अपने सुझाव जरूर लिखना इस वीडियो को आगे शियर जुरू करना वाहे गुर जी का खाल साब वाहे गुर जी की फते